जब भी आप किसी एग्जाम की तैयारी करने लगते हो ना, सबसे पहले आपको उस एग्जाम के बारे में जानना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ बातें आप लोगों के साथ बताना चाहता हूँ कि आपको किसी भी एग्जामिनेशन के लिए जब आप तैयार कर रहे हो तो आपको कैसे एग्जामिनेशन को तैयार करना चाहिए। So talking about National Defence Academy, यहाँ पर बिकॉज आप लोग मैक्सिमम बच्चे यहाँ पर nda की तैयारी कर रहे हैं, तो nda के बारे में बात करते हैं कि आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है। सबसे पहली बात तो भाई आपको यहाँ पर जो है सिलेबस के बारे में देखना है कि nda का सिलेबस होता क्या है। ठीक है, एग्जाम को देने से पहले एग्जाम के बारे में पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात दैट इज कि आपको पढ़ना है कि सिलेबस क्या है। दूसरी बात दैट इज कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्या आते हैं। तीसरी बात दैट इज कि प्रीवियस ईयर यहाँ पर कट ऑफ क्या रही है। तो यहाँ पर मेन जो मुद्दा हम डिस्कस करने वाला है दैट इज कि हमारे लास्ट टेन इयर्स की प्रीवियस ईयर कट ऑफ क्या रही है हमारे नेशनल Defence अकेडमी के लिए। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर 2013 से 13 से यहाँ पर हम बात करेंगे कि 2013 के अंदर क्या कट ऑफ रही थी। सो NDA 1 2013 की जो कट ऑफ गई थी दैट वाज 333। देख सकते हो आप, एक्सपोनेंशियली ग्रो कर रही थी यहाँ पर कट ऑफ। तो कभी कभार ऊपर भी ऊपर भी जाएगी, कभी कभार नीचे भी जाएगी। दूसरी बात अगर हम करें तो NDA 2 2013 के अंदर 360 गई, ऐसे ही 2014 के अंदर 360 और NDA 2 के लिए दो सौ तिरासी, इतनी नीचे तक भी जाती है डिपेंडिंग अपॉन द एग्जामिनेशन, कितना ईजी आया या कितना डिफिकल्ट आया है। तो यहाँ पर 2015 के अंदर 306 गई थी कट ऑफ NDA 1 की, और वहीं 269 तक पहुंच गई थी NDA 2 2015 की कट ऑफ। यहाँ पर अगर हम बात करें 2016 की, तो 2016 के अंदर यहाँ पर NDA 1 की गई है 288, और अब तक सबसे लोएस्ट जो गई है दैट इज 2016 की NDA 2 के एग्जामिनेशंस की cut off, that was around 229, 229 तक। देख रहे हो इतनी डीप डाउन चली गई थी। यहाँ पर इतनी छोटी कट ऑफ भी जा सकती है डिपेंडिंग अपॉन की एग्जामिनेशन कैसा है, बिकॉज यहाँ पर एग्जामिनेशन का लेवल जो था बहुत ज़्यादा टफ आया था, जिसकी वजह से कट ऑफ जो है बहुत ज़्यादा ड्रॉप डाउन हो गई थी। 2017 के अंदर अगर हम बात करें तो 342 थी, और वहीं NDA 2 की एग्जामिनेशन, आप यहाँ पर एक चीज़ आप नोटिस कर सकते हो, जो NDA 2 की यहाँ पर हमारी कट ऑफ गई है ना, हमेशा लो गई है। क्यों? क्योंकि NDA 2 का जो आपका एग्जामिनेशन होता है वो अक्सर देखा गया है कि डिफिकल्ट आता है as compare to NDA 1। तो यहाँ पर एक प्रॉफिट हो सकता है, आप कह सकते हो यहाँ पर एक बेनिफिट हो सकता है आपको कि NDA 1 का एग्जामिनेशन आपका ईजी आता है, लेकिन उसकी कट ऑफ भी ऐसी राइज करती है। ठीक है जी, 2018 की अगर मैं बात करूं तो 338 और 325 गई है। 2019 की कट ऑफ यहाँ पर 342 और 346 गई थी। 2020 के अंदर 355 और 355 दोनों सेम रही है NDA 1 और NDA 2 की 2020 के अंदर। ठीक है जी, बिकॉज दोनों का सेम ही हो गया था एग्जामिनेशन यहाँ पे। 2021 की अगर हम बात करें तो 343 और 355, और यहाँ पर अभी 2022 के अंदर जो एग्जामिनेशन हुआ था आपकी दैट वाज 350 प्लस, और यहाँ पर 340 प्लस गई है। सो, यहाँ पर अब जो आपको एक प्रॉपर एनालिसिस मिल गया होगा कि यार आपकी जो कट ऑफ है कैसे जो है अप एंड डाउन होती है डिपेंडिंग अपॉन द एग्जामिनेशन. तो आपको यहाँ पर अपनी प्रिपरेशन का लेवल मेरे हिसाब से करीब साढ़े तीन सौ प्लस ही रखना चाहिए, ठीक है जी। साढ़े तीन सौ से ऊपर ही कट ऑफ जाती है और जाती रहेगी अब आगे भी, बिकॉज अब जो है लेवल भी बढ़ रहा है और साथ ही साथ कंपटीशन भी बढ़ रहा है। तो आप अपना सेफ स्कोर के रिगार्डिंग भी मैं एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा कि कितना आपको मिनिमम स्कोर करना चाहिए ताकि आपकी मेरिट के अंदर, फाइनल मेरिट लिस्ट के अंदर नाम आ सके, ठीक है बच्चे। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, पसंद आई तो लाइक जरूर करना एंड अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के हमारे सेशन में बस इतना ही, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।